Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, हम लोग YouTube पर बार बार वीडियो अपलोड करता हूं, हम लोग YouTube पर बार बार वीडियो डालता हूं, लेकिन एक वीडियो से अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। आप लोगों को पता होगा कि YouTube पर वीडियो अपलोड करने की एक सही तरीका होता है, लेकिन मैं आप लोगों को ये बात कहना चाहता हूं कि YouTube पर वीडियो अपलोड करने का कोई सही तरीका नहीं है। आज की इस वीडियो में आप लोगों को जो मैं सही तरीका दिखाने वाला हूं ना, ये सही तरीका नहीं है, ये गलत तरीका आप लोग को मैं दिखाने वाला हूं। क्योंकि आपने YouTube पर जितना वीडियो अपलोड किया है, कितना ऐसे वीडियो अपलोड किया है कि आपने बिना सही तरीके से अपलोड किया है, जितना वीडियो अपलोड किया है सारी वीडियो आपने सही तरीके से अपलोड किया है। अगर आपने इतना सही तरीके से अपलोड किया है इतना वीडियो, तो आपकी वीडियो से अच्छा रिजल्ट क्यों देखने को नहीं मिल रहा है? आपसे मेरा ये सवाल है। इसलिए मैं कहता हूं कि YouTube पर वीडियो अपलोड करने की कोई सही तरीका नहीं होता है। जो भी तरीका होता है 100% गलत तरीका होता है। जब तक आप गलत तरीके से वीडियो अपलोड नहीं करोगी तब तक आपकी चैनल कभी ग्रो नहीं होता है, आपकी वीडियो पर कभी व्यूज़ नहीं आएंगे, आपकी चैनल पर कभी सब्सक्राइबर्स इंक्रीज नहीं होता है। ये चीज़ माइंड पर बिल्कुल सेट कीजिए। काफ़ी तो ऐसे बड़े-बड़े यूट्यूबर्स ने आपको बताते होंगे कि भाई ऐसे सही तरीका होता है, लेकिन सही तरीके से आपने जितना वीडियो अपलोड किया है सारी सारी वीडियो आपने सही तरीके से अपलोड किया है, लेकिन आपको क्यों अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है? इसलिए आपको गलत तरीके से वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। गलत तरीका क्या होता है, आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं गलत तरीका दिखाने वाला हूं कि भाई आप एक बार गलत तरीके से तो वीडियो अपलोड करके देखो कि सच में आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा या नहीं। क्योंकि मैं 100% आपको यह उम्मीद दिलाता हूं कि आपको 100% रिजल्ट जो है देखने को मिलेगा। उसके बाद मैं और एक बात कहना चाहता हूं कि आप लोग मुझे 100% ये सवाल करते होंगे कि आप इतना कुछ जानते हो तो आपकी वीडियो पर व्यूज़ क्यों नहीं आ रहा है। बिल्कुल सही आपने मुझे सवाल किया है। देखिए, मेरा पास 3 YouTube चैनल है और 2 फेसबुक पेज है। 3 YouTube चैनल में से एक चैनल से मेरा इनकम हो रहा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं। और बाकी जो 2 चैनल है, एक चैनल पर आप वीडियो देख रहे हो और एक चैनल है मेरा दूसरा लैंग्वेज का है, वो भी मेरा चल रहा है। 2 फेसबुक पेज में से एक पेज से मेरा इनकम हो रहा है और एक पेज अभी तक मोनेटाइजेशन नहीं किया है। आप लोगों को मेरा जो प्रॉब्लम है मैंने बता दिया है, इसलिए मैं जब वीडियो अपलोड करता हूं मैं बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से वीडियो अपलोड करता हूं, SEO करने की टाइम मुझे नहीं मिलता है। सो, चलिए आज आप लोगों को ये चीज़ मैं दिखाने वाला हूं कि गलत तरीके से YouTube पर कैसे वीडियो अपलोड किया जाता है, गलत तरीका होता क्या है। आप लोग शायद ये चीज़ जानते होंगे, लेकिन मैं कहता हूं कि आप ये चीज़ नहीं जानते होंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं स्क्रीन रिकॉर्ड जो है ऑन करता हूं। स्क्रीन रिकॉर्ड मैंने ऑन कर लिया है। उसके बाद दोस्तों मैं YouTube ओपन करता हूं। YouTube ओपन करने के बाद आपको बाकी चीज़ पता होगा, लेकिन मैं 2-3 ऐसे चीज़ अलग से दिखाने वाला हूं और बाकी चीज़ सेम है।
मैं प्लस आइकन पर क्लिक किया है और अपलोड ए वीडियो पर मैंने क्लिक किया है। उसके बाद दोस्तों यही से मैं एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको ये भी पता होगा कि एक टाइटल सबसे पहले लिखना होता है, लेकिन मैं थोड़ी आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। टाइटल जब आप लिखेंगे आपके पास vid I Q and TubeBuddy दोनों में से किसी एक एप्लीकेशन होना चाहिए। उससे सबसे पहले टाइटल आपको रिचार्ज करना है और जो टाइटल आप लिखेंगे उस टाइटल की सर्च वॉल्यूम हाई होना चाहिए और कंपटीशन लो होना चाहिए। एक बात याद रखना है, क्योंकि आप लोगों में से काफ़ी लोग ये गलती करते होंगे कि इस टाइटल से ज़्यादा चल रहा है, लेकिन भाई आपके लिए यह टाइटल नहीं है, क्योंकि इस टाइटल की जो कंपटीशन है काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए कंपटीशन लो होना चाहिए, सर्च वॉल्यूम और हाई होना चाहिए। और इस टैग को यहाँ टाइटल पर डालना है और एक टाइटल पर दो टैग डालना होता है, जैसे कि एक हिंदी और एक इंग्लिश, दोनों डाल दीजिए। जैसे कि मैं एक टाइटल डाल देता हूँ, जैसे कि मैं हाई हेलो लिख देता हूँ उदाहरण के लिए। और इसके बाद दोस्तों देखिए हाई हेलो मैंने डाल दिया है। कॉपी करना है, सिंपल सा कॉपी करने के बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर डाल देना है। इतना ही आपको काम करना है। मैंने कॉपी कर लिया है। कॉपी करने के बाद सिंपल सा डिस्क्रिप्शन आके पेस्ट कर देना है। उसके बाद बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों video upload जो है कंप्लीट होने से पहले आपको अनलिस्टेड मोड जो है सिलेक्शन करना है। उसके बाद अनलिस्टेड रखने के बाद दोस्तों नीचे देखिए ऐड प्लेलिस्ट, मेरे पास काफ़ी सारी प्लेलिस्ट है। आप जो प्लेलिस्ट के थ्रू video upload करना चाहते हो प्लेलिस्ट आप चूज कर लीजिए, डन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ देखिए yes it is made for kids, क्या आप वीडियो जो अपलोड करने वाले हैं ये बच्चों के लिए है? अगर है तो येस करना है, अदरवाइज नो ऑप्शन चूज करना है। नीचे एक ऑप्शन देखिए एज रिस्ट्रिक्शन, इसका मतलब यह होता है कि दोस्तों देखिए देखिए दो तरह के लोग होता है। एक होता है कि अठारह साल के जो कम है उनको बच्चों कहा जाता है, और जो अठारह साल से ज़्यादा है वो बिल्कुल आ, मतलब यंग जनरेशन होता है। इसके लिए दोस्तों अगर आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हो तो हमेशा दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन चूज करना है, अदरवाइज नो ऑप्शन चूज करना है। इसके बाद दोस्तों अपलोड पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप अपलोड पर क्लिक करेंगे उस video upload हो रहा है। उसके बाद दोस्तों बाकी जो दो ट्रिक्स आप लोगों को मैं बताने वाला हूं और बाकी जो प्रोसेस है आप लोगों को जरूर पता होगा, क्योंकि मैं गलत तरीका जो है वो दिखाने वाला हूं। तो आप दोस्तों क्या करना है कि जिस टॉपिक के ऊपर आप video upload करने वाले हैं उस टॉपिक की टाइटल YouTube पर सर्च करना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ टाइप करता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा। चलिए मैं यहाँ टाइप कर लेता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा। देखिए सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा, मैं यहाँ टाइप करता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा, कैसे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाए मैंने टाइप किया है। उसके बाद दोस्तों मैं सर्च करता हूं। सर्च करने के बाद दोस्तों एक चीज़ याद रखना है कि इनमें से दोस्तों देखिए यह सर्च हो रहा है और नेटवर्क थोड़ा सा स्लो है इसलिए टाइम लग रहा है।
तो दोस्तों देखिए ये शो हो रहा है, यानी कि ओपन हो चुका है। उसके बाद दोस्तों सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़े, जैसे मैंने सर्च किया है सबसे टॉप जो वीडियो आप दिखते दिखता है वही वीडियो की आ, क्या करना है, उस वीडियो की लिंक जो है आपको कॉपी करना है। आगे मैं आप लोगों को मैं बताता हूं कि ये गलत तरीका कैसे होता है। उस वीडियो की देखिए थ्री डॉट पर क्लिक करना है, शेयर पर क्लिक कर देना है और लिंक जो है कॉपी करना है। चलिए दोस्तों मैं उस वीडियो की लिंक जो है कॉपी कर लेता हूं। दोस्तों उस वीडियो की लिंक कॉपी करने के बाद आपको YouTube से बैक बटन पर क्लिक करके पूरा निकल जाना है, बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होता है जिसका नाम है टैग यू. जैसे कि मेरे पास टैग यू है, अगर आपके पास नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। टैग यू यहाँ आप देख सकते हो। जिस वीडियो की लिंक आपने कॉपी किया है नीचे देखिए एक है पेस्ट youtube video link, तो इस पर सिंपल सा आ, लिंक जो है पेस्ट करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए चेक, तो आपको चेक पर क्लिक करना है। चलिए दोस्तों मैं चेक पर क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों आप चेक पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों इस वीडियो की जितना टैग है सारी टैग दोस्तों यहाँ आपको दिखाई देता है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो सर्चिंग कीवर्ड, तो चलिए ये सर्च होने देते हैं। तो दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे चेक पर, जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों उस वीडियो की जितना टैग है सारी टैग दोस्तों यहाँ आपको दिखाई देता है, क्योंकि दोस्तों उस वीडियो को YouTube ने रैंक कर रहा है सबसे टॉप पर, इस टैग के कारण से सबसे टॉप पर दिखाई दे रहा है। इसलिए आपको उस वीडियो की जितना टैग है सारी टैग आपको यहाँ आप देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ कॉपी बोल के एक ऑप्शन है नीचे, यहाँ देखिए इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ देखिए सारे टैग जो है कॉपी हो चुका है। आप दोस्तों क्या करना है आइए आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों आपको फिर से वाई टी स्टूडियो जो है ओपन करना है। तो वाई टी स्टूडियो ओपन करने के लिए दोस्तों चलिए मैं YouTube से वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। लोगो पर क्लिक करना है, नीचे देखिए YouTube स्टूडियो है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों वाई टी स्टूडियो ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए नीचे देखिए एक ऑप्शन है कंटेंट, कंटेंट पर क्लिक करना है। तो दोस्तों वीडियो की लिस्ट यहाँ ओपन हो चुका है। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट जो वीडियो आप देख सकते हो, क्योंकि नेटवर्क की वजह से पूरा लोड नहीं लिया है, तो उस वीडियो के टाइटल यहाँ देखिए हाई हेलो जो मैंने टाइटल रखा है यहाँ ओपन हो रहा है। उसके बाद दोस्तों उस वीडियो को आपको क्या करना है कि ओपन करना है। दोस्तों ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ एक पेंसिल आइकन आप देखिए, इस पेंसिल आइकन पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप पेंसिल आइकन पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा। यहाँ दोस्तों आपको जो भी टैग आपने कॉपी किया है उस टैग को आपको कहाँ डालना है। जैसे कि सबसे नीचे एक ऑप्शन देखिए मोर ऑप्शन, दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। मोर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे टॉप पर देखिए ऐड टैग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो टैग आपने कॉपी किया है सारी टैग दोस्तों यहाँ आपको क्या करना है, पेस्ट कर देना है। देखिए मैंने यहाँ पेस्ट किया है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको एक बार बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आप बाकी क्या है कि आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है। डिस्क्रिप्शन क्या लिखना है, डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए डिस्क्रिप्शन है, तो डिस्क्रिप्शन पर देखिए मैंने हाई हेलो जो कॉपी करके डाला है, ये मेरा टाइटल है, मैं उदाहरण के लिए लिखा है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से क्या करना है कि क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ सेम आपको काम करना है। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद दोस्तों सिंपली सर्च बार में टाइप करना है R A P I D T A G S, इतना ही टाइप करना है। जैसे कि मैं टाइप करता हूँ R A P I D T A G S. उसके बाद दोस्तों सर्च करना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ सर्च कर लेता हूँ रैपिड टैग्स। सर्च करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा। वीडियो गौर से देखिए, जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए ओपन हो चुका है। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट जो लिंक है रैपिड टैग, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा। यहाँ देखिए यूज टूल फॉर फ्री, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा। यहाँ आप देख सकते हो कि ओपन हो रहा है, क्योंकि नेटवर्क की वजह से टाइम लग रहा है, तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए enter your next YouTube video. तो यहाँ आपको क्या करना है कि आप जिस टॉपिक के ऊपर video upload करने वाले हैं, जो आपने टाइटल रखा है उस टाइटल को यहाँ सर्च करना है। जैसे कि मैंने टाइप करता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा, यहाँ आप देखिए, और इसके बाद दोस्तों कैसे बढ़ा, B A D H A Y E मैंने बढ़ा है। इसके बाद मैंने सर्च किया है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि देखिए यहाँ सारे टैग, इसके रिलेटेड सारे टैग आ चुका है। नीचे आपको स्क्रॉल करना है, नीचे देखिए कॉपी है, कॉपी पर क्लिक करना है। कॉपी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको वाई टी स्टूडियो ओपन करना है और यहाँ दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर देखिए आना है और यहाँ आपको टाइप करना है योर क्वेरीज। आपको सिंपली टाइप करना है योर क्वेरीज। आपको लगता है कि मैं सेम प्रोसेस दिखा रहा हूँ, लेकिन अभी देखिए चेंज हो जाएगा, तो योर क्वेरीज आपको टाइप करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे जो भी टैग आपने कॉपी किया है सारी टैग यहाँ आपको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको मैं वही असली जो चीज़ है मैं अभी आप लोगों को बता रहा हूँ। यहाँ देखिए देखिए एक एक टैग के बाद दोस्तों कॉमा होता है, कॉमा आपको डिलीट नहीं करना है, ये मेन चीज़ होता है। क्योंकि दो तीन दिन से मैं video upload कर रहा हूँ मेरा पुराना चैनल पर और अच्छा खासा दोस्तों रिजल्ट जो है देखने को मिल रहा है। इसलिए दोस्तों आपको मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो कॉमा है दोस्तों आपको डिलीट नहीं करना है। जब दोस्तों वीडियो rank करेगा, rank करने के बाद दोस्तों आप फिर से एडिट करके इस वीडियो की कॉमा दोस्तों आप डिलीट करना है, लेकिन फर्स्ट टाइम आपको डिलीट नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर टैग डालना है। अगर आप चाहो तो हैश टैग लगा सकते हो, ये मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, अगर आप चाहो तो लगा सकते हो, अदरवाइज आप छोड़ सकते हो। उसके बाद दोस्तों सेव पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप सेव पर क्लिक करेंगे, सेव करने के बाद दोस्तों एक थंबनेल सेट करना है। वीडियो अगर अपलोड कंप्लीट हो चुका है तो आपको पब्लिश कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों आप खुद रिजल्ट जो है देख सकते हो कि सच में आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है या नहीं। यहाँ दोस्तों पेंसिल पर क्लिक करके एक थंबनेल लगाना है और वीडियो पब्लिश कर देना है। दोस्तों वीडियो इसी तरह आप अपलोड कीजिए, डेफिनेटली भाई आपको रिजल्ट जो है हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है जरूर इस वीडियो की कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताना है कि भाई आपका वीडियो सही है या गलत है। और चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है और लाइक एक लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है।